नमस्कार जी, मैं Sudhakar Dwivedi आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज बहुत इंपॉर्टेंट बात है, है वो छोटी पर बहुत बड़ी है, इतनी भी छोटी नहीं। तो मैं बात कर रहा हूँ, जब भी आप एक्सेलरेटर देते हो, क्लच दबाते हो, जब छोड़ते हो क्लच या एक्सेलरेटर छोड़ते हो, तब आपकी गाड़ी से khat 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 की noise आती है, बहुत तेज आती है। आपको ऐसा लगता है कि गाड़ी के नीचे से आ रही है, कभी ऐसा लगेगा कि आगे से आ रही है, कभी ऐसा लगेगा पीछे से आ रही है। कहाँ से आती है? आती है आपके क्रॉस से। और क्रॉस कहाँ होता है देखिए आप। हमारी गाड़ी में दो क्रॉस जुड़े होते हैं, एक ये, ये है एक क्रॉस। क्रॉस का यूज कब होता है? जब एक जॉइंट हो और वो टिल्ट हो या किसी डिग्री पे घुमा हो, तब हम इस क्रॉस का यूज करते हैं, क्योंकि वो जॉइंट पे भी काम करेगा और साथ में ऊपर नीचे भी गाड़ी होती है तब काम करता है। ये चिलम झर्री है, मैं डिस्क्रिप्शन पे और आई बटन पे वीडियो दे दूंगा, आप जाके देख सकते हो कि ये किस लिए है। ये देखिए, अपना ऊपर नीचे जब होता है ना, तब हमारी ये चिलम झर्री काम करती है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे। अच्छा, क्रॉस खराब है आपको कैसे मालूम चलेगा? तो आपको इसको ऊपर और नीचे करना है, ऊपर और नीचे। ये देखिए ऊपर नीचे मैं कर रहा हूँ, बिल्कुल हिल ही नहीं रहा, आपको महसूस ही नहीं होगा कि मैं ऊपर नीचे कर। जब आपका क्रॉस खराब होगा ना, तो या तो ऊपर नीचे मूव होगा या आगे पीछे, मतलब चार इसके लेग है ना, तो या तो आगे पीछे होगा या तो ऊपर नीचे होगा। ऐसे ही आप इसको भी डिटेक्ट कर सकते हैं। क्योंकि मेरे में दोनों नए लगे हैं इसलिए आपको ये पता नहीं चल रहा। से इनकी ग्रीसिंग होती, एक ये और यहाँ पे भी होगा ये, ये देखो। तो यही जब स्पेस हो जाता है तो ये क्या है, khat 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 khat. जब भी आप एक्सेलरेटर दोगे तो ये हल्का सा ऐसे घूमेगा तो खट से आवाज आएगा, फिर घूमेगा, छोड़ोगे आप तो फिर वापस आएगा तो भी खट से बोलेगा, फिर khat khat, मतलब khat khat की आवाज आएगी। जनरली हमारी गाड़ी में जब हम ग्रीसिंग नहीं करते हैं क्रॉस, हमारा नीचे वाला ही सबसे जल्दी ख़राब होता है, ऊपर वाला नहीं होता। क्यों? क्योंकि जितने भी ग्रीसिंग करने वाले होते हैं वो यहीं पे करते हैं, पीछे साइड पे बहुत कम करते हैं। जब भी ग्रीसिंग कराइए तो मेक श्योर कीजिएगा नीचे वाला जरूर क्रॉस में ग्रीसिंग होनी चाहिए। इसमें दो क्रॉस आते हैं, एक ड्राई भी आता है, हिला रहा हूँ ना, इस पर प्ले नहीं होना चाहिए। और हल्का फुल्का प्ले है ना तो चलेगा, ऐसा भी नहीं है, वो आप लगाते ही कुछ दिन में हो जाता है। तो हल्का फुल्का प्ले मेरा तो <laughs> नहीं हुआ है, और कुछ हल्का फुल्का हो जाए तो इतनी दिक्कत नहीं, जब ज़्यादा हो जाए आवाज़ आने लगे तभी आपको क्रॉस चेंज करना है। क्रॉस देख लिया, अब इसके बाद हम देखेंगे कि इसको इंस्टॉल कैसे किया जाता है। इंस्टॉल होने के बाद डेमो के साथ हम पूरी चीज़ें कैसे ये वर्क करता है, कितना काम करता है, कैसे इसमें शुरुआत में प्रॉब्लम आती है, कितना हमें इग्नोर करना चाहिए, कितना नहीं, सारी चीज़ें इंस्टॉलेशन के बाद हम डेमो के साथ हर चीज़ों को जानेंगे।
ये देखो मैं ऊपर नीचे कर रहा हूँ, ये देखिए हिल रहा है, आगे पीछे हो रहा है ना, इसी के कारण ये ख़राब है। अभी मैं पलटा के दूसरी तरफ भी दिखाता हूँ। ये देखो आप, ये ये अभी ऊपर नीचे देखिएगा, ये ऊपर नीचे हो रहा है ना, ये ये इसी के कारण से आपकी गाड़ी में khat khat ki awaj आती है। अभी पीछे वाले क्रॉस की बारी है, तो ये भी है, आप देख सकते हो हल्का सा प्ले है, ये बिल्कुल सॉलिड होना चाहिए।
ओहो।
क्या हो गया?
लोकल क्रॉस पड़ा है इसमें।
अच्छा लोकल पड़ा है, तो ये तो नया लगेगा ना,
खोल लेते हैं, देखते हैं।
ना?
देखते हैं पहले तो देखते हैं।
अच्छा ये वाला तो ओरिजिनल क्रॉस ही लग गया। आपने इंस्टॉलेशन का वीडियो देख डाला, वो 31 मिनट्स का था, मैंने आपको दो ढाई मिनट में दिखा दिया। अभी मैं आपको डेमो देता हूँ, आपने तो ऑलरेडी गाड़ी पे दिखा दिया, अभी आपको बाहर से दिखाता हूँ। ये कब ख़राब होता है ये देखिए, आप रिलेट कर सकते हो। जब भी ये घूमता है ऐसे ऐसे, तो ये ऐसी ऐसी आवाज़ करता है। अब इसमें होता क्या, एक तरह से बैरिंग होती है, ऐसे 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 इसको घुमाना पड़ता है, क्योंकि ये एंगल पे घूमता है। जैसे इधर वाला जो जॉइंट होगा वो ऐसे कम होगा, तो ये ऐसे ऐसे घुमाएगा, इसलिए ये हमेशा एक एंगल पे लगता है ये क्रॉस। तो ये बैरिंग क्या है, इसके 90 डिग्री पे घूमती है। जैसे ही अपना एक्सल मूव होता है, ऐसे ऐसे चारों तरफ घूम रहा है, तो जो ही पोजीशन पे ऊपर नीचे होगा उसी पोजीशन पे ये रुकेगी, ऐसे ऐसे। अभी इसके अंदर पिंस होती हैं छोटी छोटी, जो मैं आपको दिखाता हूँ।
ये आपको छोटे छोटे रॉड्स दिख रहे हैं, ये डेमो के लिए मैं दिखा देता हूँ कैसे रॉड्स। ये हैं इसकी रॉड्स, ये इसके अंदर रहती हैं और ये ऐसे ऐसे घूमती हैं, ये वर्टिकल रहती हैं, बड़ी बड़ी पिंस होती हैं। ये इसके चारों तरफ देख रहे हो आप, इसके अंदर। अभी क्या होता है, यही रॉड्स या तो घिस जाएं, कट जाएं, तो इसमें हल्का सा प्ले आ जाता है, और जब वो प्ले आता है, पॉइंट है वो आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे होती है, तो इसी प्ले के कारण ये खट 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 की आवाज़ आती है। अभी क्या होता है कि जब हम रेगुलरली इसमें ग्रीसिंग कराते रहते हैं तो जो कचरा है एक तो वो निकलता रहता है, वो जो ग्रीसिंग है ना अपनी कहाँ से आती है, इसके अंदर से जाती है, इन चारों तरफ ये छेद लगे रहते हैं, यहाँ यहाँ से ये बाहर आती है, तो ग्रीसिंग होती रहती है। ओरिजिनल लोकल का आप कैसे पता करेंगे? अगर आपकी गाड़ी में पहले से ही ओरिजिनल लगा है तब तो आपको पता चल जाएगा, उसकी रबर से क्वालिटी से आपको पता चल जाएगा, खासकर वेट से। अब लोकल आपको अलग से ही समझ में आ जाएगा कि ये लोकल है, खासकर रबर से। रबर इनकी हार्ड होती है कंपेरिजन टू ओरिजिनल के। अभी इसको हम कैसे बचा सकते हैं, देखिए इनकी लाइफ होती है तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, जो जैसा यूज होता है। ये ख़राब कब होते हैं? सबसे मेजर कारण, मेजर एट्टी परसेंट कारण ग्रीसिंग। सबसे पहले नीचे वाला जैसा मैंने बताया कि जब ग्रीसिंग नहीं होती है तब वो ख़राब हो जाती है, क्योंकि अगर मेटल टू मेटल कांटेक्ट होगा तो वो कट ही जाएंगी। इस पे लापरवाही बिल्कुल मत करें, क्योंकि अगर ये एक्सल गिरा तो चिलम झिर्री एक्सल वेक्सल सब ख़त्म हो जाएंगे। इस पे तो रिस्क कभी मत लीजिएगा, तो ध्यान रखिएगा, हमेशा टाइम टू टाइम ग्रीसिंग करते रहें। ये मैंने डेमो के लिए बनाया था आपके लिए। देखो ये देखो पिन गिर रही है, ऐसे ही गिरती जाती। मेरे ख्याल से आपको हर चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अभी अगर आपको इनिशियल शुरुआत की स्टेज पे देखना है तो आप कैसे देखोगे? जिनकी गाड़ियों में ये प्रॉब्लम आती है शुरुआत में ही, तो आप एक काम करो कि गाड़ी को खड़ी कर दो, न्यूट्रल कर दो गियर और एक्सेलरेट करो। अगर आपको नीचे से खान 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 बहुत तेज़ से आवाज़ आएगी हाई आरपीएम पे, तो समझ जाओ कि अब आपके क्रॉस जाने वाले हैं। इसको इग्नोर मत करिएगा, इस पे करा दीजिएगा। कितना खर्चा आया? साढ़े पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ दोनों लगे हैं आपके में, अगर एक लगेगा तो साढ़े पाँच सौ के आसपास। और एक क्रॉस का लेबर होता है दो सौ रुपये, मैकेनिक के ऊपर है, कोई कोई चार सौ भी ले लेता है। तो मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, धन्यवाद आप सभी का।